Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं Tanveer और आप देख रहे हैं stupid reaction. तो आज हम लोग देखने वाले हैं trigger insaan की वीडियो। आप लोग को पता ही है trigger insaan बहुत बड़े यूट्यूबर है। देखने से पहले आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ। आप लोग यार वीडियो देखते हो फिर चले जाते हो, आप लोग लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हो। यार लाइक कर दोगे तो थोड़ा सा मोटिवेट हो जाऊँगा और वीडियो इम्प्रूव करने का कोशिश करूँगा और अच्छा वीडियो ला पाऊँगा आप लोग के लिए। तो यार 1 like equal to 1000 love. तो हम जानते हैं कि आप लोग कितना प्यार करते हो। फिर शुरू करते हैं।
अब शुरू होने जा रहा है YouTube का सबसे बड़ा मुकदमा, मल्हान की अदालत, विनय मल्हान के साथ।
स्वागत है आपका आज अपने ही कार्यक्रम आपकी अदालत में, और मैं हूं इंसानों का बाप। और आज हमारे इस कार्यक्रम में हम आपको मिलाएंगे अपने नए सबसे अनफनी और लसन trigger insaan से।
Triggered insaan.
वाह क्या सीन है।
trigger insaan जी, तो स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में। आइए शुरू करने से पहले हम आपको एक जर्नी दिखाते हैं trigger insaan की।
तो आज आपकी अदालत में आए हैं इंडिया के जाने माने लेम और अनफनी वीडियोस बनाने वाले, थंबनेल में लाफ इमोजी लगा के वीडियोस को फनी समझने वाले, टैग्स में कॉमेडी और फनी लिख के खुद को फनी समझने वाले, अपने ही जोक्स पे खुद ही हा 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 करके हंसने वाले, इंडिया के सबसे हेटेड अनफनी लेम लेसन यूट्यूबर trigger insaan.
एकदम करेक्ट सर, एक एक बात एकदम सच है, बिल्कुल सही। Thank you so much, आपने मेरे को यहाँ पे बुलाया, इतनी इज्जत दी।
trigger insaan जी, आपके ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप बड़ी अनफनी और लेम वीडियोस बनाते हैं। सिंपल भाषा में कहा जाए तो आप एक नॉर्मी हैं और डैंक वीडियो नहीं बनाते हैं।
Sir, I did not choose the normie life, the normie life chose me. मैं इतना ज्यादा नॉर्मी हूं कि मुझे नॉर्मी का मतलब भी नहीं पता। कोई दिक्कत नहीं है, मैं समझाता हूँ। स्कूल का टाइम याद है? स्कूल में कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो कि बातों के बहुत तेज होते हैं, जो कि ऐसे कुछ भी बोल के सामने वाले की झंड कर देते हैं। टीचर कुछ बोलते हैं तो एकदम सैवेज से थग लाइफ वाले रिप्लाई करते हैं, बातों ही बातों में किसी की भी उतार देते हैं। वो होते हैं सैवेज प्रो लोग। और फिर आते हैं मेरे जैसे लोग जिनकी वो सैवेज लोग जो है वो झंड उतारते थे। हम होते हैं वो नॉर्मी लोग जिनको नहीं बोलनी आती बातें। लेकिन एक बात बताओ मुझे, स्कूल में अगर 50 लोग हैं तो उनमें वो सैवेज और डैंक लोग कितने होते थे? 5 या 10। बाकी 40 तो मेरे जैसे नॉर्मी है ना। वो नॉर्मी लोग सर मुझसे रिलेट करते हैं, उनको दिखता है कि ये भी हमारी जैसी बातें कर रहा है। अगर हम कोई एक फनी या फिर क्रिंज वाली वीडियो देखते हैं तो हमारा फर्स्ट reaction क्या होता है? क्या हम अपने दिमाग में एक भारी भरकम सा जोक सोच लेते हैं जिससे हम उसकी झंड कर देंगे, या फिर <laughs> तो सर मैं अपनी वीडियोस में जो मैं हूं सच में वही मैं रहता हूं, and because of that I end up being a normie. But if that is being normie, then my normie audience relates with me and I don't even know what I am saying, but I am proud of my normiyata.
अच्छा ठीक है, और आप पर अगला इल्जाम ये है कि आप अपनी वीडियोस में मीम्स डालते हैं।
ये नहीं सहूंगा, मेरे मीम्स के बारे में कुछ बोला तो काट डालूंगा।
भाई आराम से, भाई भाई आराम से।
सर एक बारी को गाली दे लेना, लेकिन मीम्स के बारे में कुछ मत बोलना। मेरी नॉर्मियता की पहचान है वो मीम्स। आपको क्या लगता है कि मैं वीडियो के बीच में मीम्स डालता हूं? मैं मीम्स के बीच में थोड़ी बहुत वीडियो डाल देता हूं। मीम्स के बारे में कुछ मत बोलना सर, जान है मेरी।
तो आप पर अगला इल्जाम जनता का ये है कि आपकी ऑडियंस सिर्फ बच्चे ही हैं, आपको सिर्फ बच्चे ही देखते हैं।
सर ये तो एकदम ही झूठ है, ये एक बेबुनियाद इल्जाम है जो मेरे ऊपर लगाया जा रहा है, इसमें इतनी भी सच्चाई नहीं है, ये 100% 100% एकदम झूठ।
मखदूमी और छग्गन।
अरे इतनी क्यूट है। अच्छा शायद 15 में से 14.9 मिलियन होंगे बच्चे, पर बाकी 100 के तो बड़े हैं ना। कुछ भी। पर नहीं सर, अगर ये बात है, ऐसी बात है कि सिर्फ मुझे बच्चे देखते हैं, तो ये YouTube studio में एनालिटिक्स क्यों ऐसा दिखाता है कि सिर्फ 16% बच्चे हैं और बाकी 84% जो है वो 18 से ऊपर वाले हैं? ऐसा क्यों दिखाया जा रहा है? एंड मैं कह रहा हूं चलो YouTube studio भी गलत है, ये सब कौन है? तो गाइस मैं तो वापस घर जा रहा था और रास्ते में ये एक दुकान है भैया की, तो मैंने सोचा घर के लिए कुछ ले लेता हूँ। मैं ऐसे ही हेलमेट और मास्क समेत उतर के आया और मैंने बोला भैया दिखाना कुछ, और भैया को तो trigger insaan ऐसे देखा, मैं डर गया एक सेकंड को।
नहीं भाई को मैं 5 साल से फॉलो कर रहा हूँ, मैं जानता हूँ, मैं इनकी आवाज से समझ गया था ये भाई ट्रिगर भाई।
मैं मास्क पहना है, हेलमेट पहना है, भैया कह रहे trigger insaan, मैंने कहा अरे भाई
भाई बहुत बढ़िया वीडियो बनाते हैं, बहुत अच्छी स्ट्रीमिंग करते हैं भाई।
हाँ जी। और सर ऐसा भी नहीं है कि ये लोग मेरे को मेरे घर के बगल में मिले हों, कोई मेरे को गोवा में मिला है, कोई तो हैदराबाद में, कोई जयपुर में मिला है। ये सब लोग मुझे कैसे जानते हैं? क्योंकि इन्होंने कभी ना कभी तो मेरी वीडियोस देखी है ना। तो सर ऐसा नहीं है, बड़े भी देखते हैं मेरी वीडियोस, जो नॉर्मीज हैं वो हमारे जैसे नॉर्मीज देखते हैं मेरी वीडियोस। बाकी ये हो सकता है कि माँ बाप अपने बच्चों के साथ बैठ के देखते हो वीडियो के बच्चा देख क्या रहा है ये जानने के लिए, बट बड़े हैं यार, बड़े देखते हैं।
आप पर अगला इल्जाम यह है कि आप स्पॉन्सर्ड वीडियोस डालते हैं, आप एडवर्टाइजमेंट्स उसमें डालते हैं। दीजिए जवाब इसका, दीजिए जवाब।
यार ये तो वीडियो बनाते हैं, सही है, वीडियो तो इनका बहुत ज़्यादा ही अच्छा रहता है। और इनका सबसे बड़ा बात क्या है बताएं, ये गाली गलौज थोड़ा सा कम करते हैं, मतलब एज नॉर्मल कितना अच्छा तरह से रोस्ट करते हैं, तो उतना गाली गलौज तो करते नहीं है, फिर भी इतना अच्छा रोस्ट कर लेते हैं। चलिए आगे देखते हैं।
देखिए sir, it is business, brand integrations and sponsorship तो हर यूट्यूबर का जन्म सिद्ध अधिकार है। जिससे याद आया कि आप लोगों ने ऐप डाउनलोड करी है, टैंक बन गया मैं।
गालियां होनी चाहिए यार।
<laughs> बहुत तेज हो रहे हो तुम, फिर भी नॉर्मी ही रहोगे। आप पर अगला इल्जाम ये है कि आप रोस्टिंग के नाम पर reaction करते हैं, आप एक reaction चैनल हैं।
अरे वाह, मिस्टर बीस्ट ने नई वीडियो डाली। तो गाइज आज हम रिएक्ट करने वाले हैं मिस्टर बीस्ट की नई वीडियो पे।
This is the largest stadium in the world, and inside are the 10 biggest creators on YouTube.
A few moments later.
तो यहाँ गाइज ये थी मिस्टर बीस्ट की नई वीडियो। I hope आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी, जिसमें मैंने 4 एड्स भी डाली हैं बीच में, ताकि मैं अपना मैक्सिमम रेवेन्यू भी बना सकूं। आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, thank you.
बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से।
सर ऐसा नहीं करता ना मैं सर। एक तो मेरे को ये नहीं समझ आता कि reaction चैनल होने में क्या ही दिक्कत है। मतलब इंडिया में reaction चैनल्स के टुवर्ड्स इतनी हेटरेड क्यों है हमारे मन में? आप KSI को जानते हैं सर, वर्ल्ड के, इंडिया नहीं वर्ल्ड के बिगेस्ट यूट्यूबर में से एक है वो। उनके एक चैनल पे 13-14 मिलियन सब्सक्राइबर, दूसरे पे भी कुछ 21-22 मिलियन है। सर वो मीम्स पे रिएक्ट करते हैं, वो हंसते हैं, <laughs> उसको देख के उनकी ऑडियंस हंसती है। <laughs> लेकिन वही सेम चीज अगर इंडिया में कोई कर रहा है तो सर हम उसको reaction चैनल कह के उसको गालियां देते हैं, तू तो रिएक्ट करता है, बस रिएक्ट करता है। और मैं तो सिर्फ reaction भी नहीं करता, मैं तो ओवर एक्टिंग करता हूँ reaction के नाम पे यार।
Why are we still here?
ये तो रोस्ट के नाम पे रिएक्ट कर रहा है, लेम है।
यार इनका बात सुन के तो मोटिवेट हो गया कोई। हाँ सच है, हम लोग को इंडिया में reaction चैनल को उतना वैल्यू देते नहीं है, बट ये जो trigger insaan है यार, ये सबको समझते हैं। हम जैसे छोटे मोटे जो स्टार्टर है, हम लोग को उतना कंटेंट का पता नहीं होता है, तो क्या करो, किससे स्टार्ट करो, तो reaction से स्टार्ट करता हूँ, फिर धीरे धीरे और ज़्यादा अपग्रेड करना चाहता हूँ। तो यार इंडिया में आप लोग ऐसे प्यार देते रहो, हेट तो मत करो। चलो देखते हैं।
इसका जवाब दीजिए, क्यों?
सर आप तो धोती खोल रहे हो। सर देखो, सिंपल सी बात यह है कि मैं YouTube के साथ स्ट्रीमिंग पार्टनर बन गया, और जब आप स्ट्रीमिंग पार्टनर बनते हैं तो आपको एक कागज के टुकड़े पे दस्तखत करने पड़ते हैं, और उस कागज के टुकड़े को हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट। और कॉन्ट्रैक्ट की ना कुछ टर्म्स होती है, जिनमें से एक टर्म थी कि आपको सुपर चैट्स और मेंबरशिप्स जो है वो ऑन रखनी पड़ेंगी, जिस वजह से मेरे को सुपर चैट्स ऑन करनी पड़ी। उस बात पे मेरे ऊपर एक्सपोज वीडियो <laughs> बन रही है सर कि इसने सुपर चैट ऑफ करी थी, अब ऑन कर दी। क्यों करी? क्योंकि ये पैसे चाहिए इसको, ये चाहिए। अबे सालो, ऑफ भी तो मैंने खुद अपनी मर्जी से ही करी थी। ये बोल के ऑफ करी थी मैंने सुपर चैट्स कि तुम लोग मुझे सुपर चैट करने की जगह यंग एंड अपकमिंग स्ट्रीमर्स हैं उनको अगर सुपर चैट करोगे तो उन लोगों की कुछ हेल्प हो जाएगी। ये बोल के अपनी गुडविल पे मैंने सुपर चैट बंद करी थी। अब मुझे अपने कॉन्ट्रैक्ट की वजह से अगर वो ऑन करनी पड़ी तो उस बात पे भी मेरे को सुनाया जा रहा है। <laughs> Do you know what, अब ये बताने की वजह से यूट्यूब मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर सकता है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट की एक और टर्म होती है कि कॉन्ट्रैक्ट की टर्म्स आप बता नहीं सकते, और मैं पब्लिकली बता रहा हूं।
Well done.
सालो कॉन्ट्रैक्ट जाएगा मेरा यूट्यूब के साथ।
मरना तेरे को डर नहीं लगता?
यूट्यूब मुझे माफ कर दो, मैं आज के बाद पक्का कुछ नहीं बताऊंगा किसी को। I love you.
Boss, ये सब दोगलापन है।
आप पर अगला इल्जाम ये है कि आप पहले जैसी वीडियो नहीं बनाते हैं, आप में अब वो दम नहीं रहा है। दीजिए जवाब इसका, दीजिए जवाब।
और सर फाइनली आपने वो क्वेश्चन पूछ लिया जिसके लिए हम ये पूरी वीडियो बना रहे हैं। मैं जानता हूं आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अब पहले वाली बात नहीं रही, अब पहले जैसी वीडियोस नहीं बनाते हो। तो देखिए, मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, पिछले थर्सडे की बात है, मैं यूं ही घर पे बैठा चिल कर रहा था कि तभी अचानक मुझे एक ईमेल आता है यूट्यूब की तरफ से कि बधाई हो trigger insaan, आपको एक गाइडलाइन स्ट्राइक पड़ गई है, वो भी एक 3 साल पुरानी वीडियो के लिए। एक स्पोर्ट्स वाली वीडियो थी, उसके लिए मेरे को गाइडलाइन स्ट्राइक पड़ गई और ये दूसरी गाइडलाइन स्ट्राइक थी, तो अब मैं अपलोड भी नहीं कर सकता था अपने चैनल पे। Hello guys, it is me from the future.
अब समझे, ये सब जो हेटर लोग रहते हैं वो लोग कमेंट पे लिखते हैं, वो कमेंट का एकदम सही जवाब दे रहे हैं। अब हेटर लोग देख के अब सोचेंगे अब क्या इनका क्या बेइज्जती करूँ, यार तुम लोग कुछ बेइज्जती कर नहीं सकते हो, ये अच्छा वीडियो बनाते थे, है, बनाते रहेंगे, और इनका जो फैन फॉलोइंग है ना वो भी बढ़ते जाएगा, कभी घटने वाला है नहीं। तो समझे, चलो देखते हैं।
इसमें मैंने एक छोटा सा 20 सेकंड का meme यूज कर लिया था किसी का, उस बंदे ने meme यूज करने के लिए मेरे को कॉपीराइट स्ट्राइक मारी। भाई ये बहुत सारे जो इंसिडेंट्स है ना, इससे मेरे को ये समझ आ गया कि जो मैं पहले वीडियोस बनाता था उसमें मैं कुछ भी कर सकता था, 20, 30, 40 हजार व्यूज आ जाते थे मैक्सिमम, तो बहुत ज्यादा सोचना नहीं पड़ता था कि क्या मैं ये चीज बोल सकता हूँ, कहीं इस चीज का कोई गलत कोई मतलब ना ले ले, कोई इससे ऑफेंड ना हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, मैंने ये चैनल जब स्टार्ट किया था, मैं मेनली कमेंट्री वीडियोस डालता था, बॉलीवुड के छोटे छोटे सीन्स हो गए, स्पोर्ट्स की छोटी छोटी वीडियोस हो गई, उन पे कमेंट्री करता था और वो मेरे को सबसे ज्यादा पसंद थी। तो हम देखते हैं कि ये दो गुंडे आते हैं और जैकी दादा पे गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं, लेकिन अचानक से जैकी दादा को याद आता है, ओह शिट, मैं तो स्पाइडरमैन हूं, मैं तो दीवारों पर भाग सकता हूं, और ये जैकी दादा ने दीवारों पर भागना शुरू कर दिया है। लेकिन तुम्हें पता है क्या, मेरी पूरी की पूरी कमेंट्री वाली जो प्लेलिस्ट थी उसकी एक एक वीडियो कॉपीराइट क्लेम हो गई थी जब मेरा चैनल ऐसे 1 मिलियन के अराउंड था। मैंने अपनी 35 वीडियोस, जो पुरानी वीडियोस थी, 35 वीडियोस मैंने अपने चैनल से जो है वो हटा दी हैं। अब आपको वो चैनल पे नहीं मिलेंगी। एंड सिर्फ पुरानी ही नहीं, मतलब रिसेंट वालियों में भी जितनी मेरे को लगा ना कि यार ये चीज में इसमें कुछ भी ऑफेंसिव हो सकता है to anyone, be it anyone, किसी के लिए भी ऑफेंसिव हो सकता है, वो मैंने सारी हटा दिया है। लेकिन उस चीज को कंपेंसेट करने के लिए मैंने कोशिश तो करी है, जैसे छग्गन व्लॉगर वाला एक कॉन्सेप्ट है वो लेके आया मैं, स्टोरी टाइम वीडियोस मेरे ख्याल से मेरे से पहले शायद कोई नहीं करता था ऐसा इंडिया में। उसके बाद अपनी रोस्ट और नल्ले reaction वीडियोस में भी मैं स्किट्स वगैरह डाल के सर कोशिश करता हूं उनको किसी तरह फनी बनाने के लिए। पहले वाली बात नहीं रही, कुछ नई वाली बात तो है, नई वीडियोस में नई वाली बात।
अरे बस कर, रुलाएगा क्या?
Anyways guys, that is it for this video. Sir thank you, आपने हमारा जो है रोस्ट इंटरव्यू करा है। I hope you guys enjoyed the video. If you did, make sure to like it. I'll see you guys in the next video. तब तक के लिए सर बोलिए,
डैड बाप की नॉर्मी औलाद, तू नॉर्मी ही रहेगा। है?
सर सर करते करते पापा ज्यादा बेइज्जती कर दिया आपने। Thanks for watching.
हैं। <laughs> तो वीडियो तो आप लोग को अच्छा ही लगा होगा। और आप लोगों को पता है जब कोई ग्रो करता है तो कितना हिटर बन जाते ही हैं। तो ये अच्छा यूट्यूबर है यार, ये रोस्ट करते हैं, कितना प्यारे तरह से रोस्ट करते हैं, ना गाली देते हैं ना कुछ देते हैं, फिर भी मतलब बढ़ने दोगे नहीं ना, अरे बढ़ जाएंगे, रोक नहीं पाओगे। और इनके जो फॉलोअर है तो वो तो आर्मी है भाई, वो लोग को पता है क्या अच्छा क्या बुरा है। तो हेटर तो बढ़ते रहने दो, फिर भी इंसान आगे जाने ही वाला है, इसलिए तो है trigger insaan. आप लोगों को कैसा वीडियो लगा मेक श्योर बताना है कमेंट पे। और फिर जाने से पहले फिर से एक बात आप लोगों को बता रहा हूँ भाई, नया नया चैनल खोला, लाइक तो कर दो, लाइक कर दो, थोड़ा सा मोटिवेट हो जाऊँगा और अच्छा वीडियो बनाऊँगा। नहीं करोगे? अरे कर दोगे, कर दो, कर दो, और सब्सक्राइब भी कर देना। चलो बाय।